Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, एमसीसी ने bds और बीएससी नर्सिंग के लिए mop up टू का शेड्यूल जारी कर दिया है। जैसा कि आपको पता है, mbbs के admission की लास्ट डेट 28 दिसंबर 22 रखी गई है और bds और बीएससी नर्सिंग के admission की लास्ट डेट 14 जनवरी 23 रखी गई है। तो जिन कैंडिडेट्स को bds और बीएससी नर्सिंग में admission लेना है वो counseling करवा सकते हैं और स्टेट की भी जो लास्ट डेट रहेगी bds की और बीएससी नर्सिंग की वो 14 जनवरी 23 ही रहेगी। mbbs की जो लास्ट डेट रहेगी वो mbbs की लास्ट डेट 28 जनवरी सॉरी 28 दिसंबर 22 एमसीसी के लिए भी है और स्टेट के लिए भी है, यानी कि 28 दिसंबर 22 को mbbs के admission क्लोज हो जाएंगे स्टेट और एमसीसी दोनों के लिए। लेकिन bds और बीएससी नर्सिंग की जो लास्ट डेट है वो 14 जनवरी 23 रखी गई है। एक बार हम इसका शेड्यूल देख लेते हैं। mop up टू का शेड्यूल देखें bds और बीएससी नर्सिंग के लिए, तो फ्रेश registration 30 दिसंबर से लेके 1 जनवरी 23 तक होगा। यानी कि जिन कैंडिडेट्स ने एमसीसी के first round, second round और mop up राउंड में registration नहीं किया है और वो अब bds और बीएससी नर्सिंग में admission लेना चाहते हैं तो वो फ्रेश registration कर सकते हैं। इसके बाद में चॉइस फिलिंग होगी 30 से लेके 1 जनवरी 23 तक इसकी चॉइस फिलिंग होगी। जिन कैंडिडेट्स ने पहले registration कर रखा है, चाहे वो mbbs के लिए किया हो, bds के लिए किया हो, एमसीसी का फर्स्ट और second राउंड या फिर mop up राउंड में जिन्होंने registration कर रखा है उनको दोबारा registration करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जिन कैंडिडेट्स के पास ऑलरेडी सीट्स है, जो ज्वाइन कर चुके हैं, वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है। जिन कैंडिडेट्स को अभी तक seat नहीं मिली है वो कैंडिडेट जिसने अभी तक ज्वाइन नहीं कर रखा है वो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है। अब जब इसका प्रोसेसिंग होगा रिजल्ट का, वो second से लेके थर्ड जनवरी 23 तक रहेगा और रिजल्ट भी थर्ड जनवरी 23 को आ जाएगा और लास्ट डेट ज्वाइनिंग रहेगी एट्थ जनवरी 23, यानी फोर्थ जनवरी से लेकर के एट्थ जनवरी 23 तक mop up टू की ज्वाइनिंग रहेगी। अब इसके बाद इसमें स्ट्रे वैकेंसी भी कंडक्ट होगा bds और बीएससी नर्सिंग के लिए, तो इसका रिजल्ट 11 जनवरी 23 को आ जाएगा और लास्ट डेट ज्वाइनिंग रहेगी 12 जनवरी से लेके 14 जनवरी 23 तक, यानी कि 14 जनवरी 23 को ये admission क्लोज हो जाएंगे bds के लिए। अब हम इसमें बात करें डीम्ड के लिए, स्ट्रे के लिए, तो डीम्ड का स्ट्रे, डीम्ड खुद करवाएंगी, यानी कंसर्न्ड डीम्ड द्वारा करवाया जाएगा डेंटल की। तो इसका जो डेट है वो भी 12 से लेके 14 जनवरी 23 रखा गया है स्टे के लिए, डीम्ड के लिए। तो ये शेड्यूल था bds और बीएससी नर्सिंग का mop up 2 का और स्ट्रे वैकेंसी का। तो जिन कैंडिडेट्स को bds और बीएससी नर्सिंग में admission लेना है एमसीसी में, तो वो इस शेड्यूल के मुताबिक counseling करवाकर admission ले सकते हैं। तो ये जानकारी थी counseling के बारे में। बाकी अगर आप 23 का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस पर हम इंफॉर्मेटिव वीडियोज लाते रहते हैं, हर प्रकार की जानकारी हमारे द्वारा मिलती रहती है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।